हाँ तो दोस्तों, ये जो वीडियो होने वाला है वो एक ग्रैंड लीग स्पेशल वीडियो होने वाला है, क्योंकि फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ छः ग्रैंड लीग टीम के बारे में। साथ ही साथ हम बात करेंगे स्मॉल लीग टीम के बारे में, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखेगा। फ्रेंड्स हम बात कर रहे हैं आज के मुकाबले के बारे में जो कि खेला जाएगा Mumbai Indians versus Sunrisers Hyderabad के बीच में सत्रह मई यानी कि आज शाम को साढ़े सात बजे से वानखेड़े स्टेडियम मुंबई के ग्राउंड पर। अब फ्रेंड्स उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी से। रिक्वेस्ट ये है कि अगर आपने अभी तक हमें टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो हमें टेलीग्राम पर फॉलो जरूर कर लीजिएगा। टेलीग्राम की लिंक मिलेगी आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। ध्यान रखना, टेलीग्राम Money Guruji के नाम से है। पैंतीस हज़ार यूज़र हमारे साथ जुड़ चुके। रोजाना यहाँ पर एक लाख रुपए तक की फ्री एंट्री आपको मिल रही है। बिग गिव अवे यहाँ पर चल रहे, फाइनल अपडेट भी आपको यहीं पर मिलती है। तो टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगी। तो फ्रेंड्स सबसे पहले एक नज़र डाल देते हैं Money Guruji स्पेशल फैक्ट पर। तो पहले तो मैं आपको बता दूं, ये जो मुकाबला सनराइजर्स हैदराबाद के लिए डू और डाई का मुकाबला है, लेकिन बात करें मुंबई इंडियन के लिए तो भैया ये जो टीम है ऑलरेडी बाहर हो चुकी है आईपीएल से। तो ध्यान इस बात का रखना है आपको कि जो मुंबई इंडियंस की टीम है उसमें आज आपको बड़े चेंजेस भी देखने को मिल सकते हैं। टीम परफॉर्मेंस की बात करें तो मुंबई इंडियंस टीम से आप देखोगे इन्होंने बारह मुकाबले इस सीजन में खेले हैं, ओनली तीन मुकाबले जीते हैं, नौ मुकाबले ये हारे। वहीं पर सनराइजर्स हैदराबाद की टीम ने बारह मुकाबले खेले हैं, पाँच मुकाबले ये जीते हैं, सात मुकाबले ये हारे हैं। फिर हेड टू हेड मुकाबलों की बात की जाए तो दोनों के बीच में अभी तक जो मुकाबले हुए हैं वो अट्ठारह मुकाबले हुए हैं। उसमें सनराइजर्स हैदराबाद की टीम ने आठ मुकाबले जीते हैं तो मुंबई इंडियंस की टीम ने दस मुकाबले जीते हैं। अब फ्रेंड्स बात कर लेते हैं कुछ प्लेयर परफॉर्मेंस के बारे में और प्लेयर प्लेयर मैचअप्स के बारे में। तो आप देखोगे रोहित शर्मा जब भी खेलते हैं सनराइजर्स हैदराबाद के सामने अठारह मैचों में ओनली अठारह की एवरेज से दो सौ सतहत्तर रन बनाकर आ रहे हैं। ईशान किशन ने आठ मैच में दो सौ सैंतालीस अच्छी एवरेज से बनाए हैं। जसप्रीत बुमराह ने बारह मैचों में पंद्रह विकेट निकाले हैं सनराइजर्स हैदराबाद के सामने, अच्छी गेंदबाजी की है, कैप्टन वाइस कैप्टन की पिक बन सकते हैं। भुवनेश्वर कुमार ने भी अच्छी गेंदबाजी की मुंबई के सामने ग्यारह मैचों में सोलह विकेट निकाले। फिर बात आती है अभिषेक शर्मा की। रिसेंटली ये एज ए ओपनर खेल रहे हैं और साथ ही साथ टीम को जरूरत पड़ती है तो ये गेंदबाजी भी करते। चार मैचों में दो विकेट इन्होंने लिए हैं, सत्रह ग्यारह की एवरेज से सैंतालीस रन भी बनाए, लेकिन इस सीजन में ओपनिंग कर रहे हैं और अच्छे फॉर्म में नजर आ रहे हैं। फिर केन विलियमसन की बात करें तो जिस तरह का इनका रिकॉर्ड है उसी तरह की फॉर्म चल रही है। छः मैचों में ओनली आठ की एवरेज से तैंतालीस रन बनाए हैं मुंबई के सामने, तो कहीं ना कहीं आप इन्हें ग्रैंड लीग में अवॉइड कर कर चल सकते हो, ड्रॉप कर कर चल सकते हो। पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो जब भी नाम आता है वानखेड़े स्टेडियम का तो जाहिर सी बात है हमें एक बड़ा स्कोर देखने को मिलता है। फर्स्ट इनिंग का जो एवरेज स्कोर है यहाँ पर वो एक सौ अड़सठ का क्लियरली दिखा रहा है पूरी तरह से बल्लेबाजी अनुकूल विकेट को। टोटल मैच यहाँ पर चौरानवे खेले गए हैं, उसमें से छियालीस मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं, अड़तालीस मुकाबले बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते। हाईएस्ट स्कोर यहाँ पर रॉयल चैलेंजर बेंगलोर की टीम ने बनाया था दो सौ पैंतीस का। कोलकाता की टीम ने यहाँ पर लोएस्ट बनाया था, वो बनाया था सत्ताईस रन का। स्कोरिंग पैटर्न की बात कर लें, स्कोरिंग पैटर्न आप देखोगे डेढ़ सौ से कम का स्कोर यहाँ पर चौबीस बार बना है, डेढ़ सौ से एक सौ उनसत्तर के बीच में इक्कीस बार बना है, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में बत्तीस बार बना है और एक सौ नब्बे से ऊपर बना है वो बना है यहाँ पर सत्रह बार। यहाँ पर लो भी बना है लेकिन हाई स्कोर यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा बना है। अगर फर्स्ट इनिंग के एवरेज स्कोर से जाएँ तो मैं मान के चल सकता हूँ एक सौ पैंसठ के करीब स्कोर हमें ईजिली यहाँ पर देखने को मिल सकता है।
फिर फ्रेंड्स मैं बात करूँ रिसेंट जो यहाँ पर आईपीएल के अभी तक जो मुकाबले खेले गए हैं उसमें स्कोर कितना बना है, एक सौ इकतीस, एक सौ तैंतीस, एक सौ अट्ठावन, एक सौ इकसठ, एक सौ सैंतीस, एक सौ इकतालीस। फिर आप देखोगे एक सौ उनसत्तर, एक सौ तिहत्तर, एक सौ पैंसठ, एक सौ बासठ, एक सौ उननब्बे, एक सौ तिहत्तर, फिर दो सौ बाईस, दो सौ सात, एक सौ अड़सठ, एक सौ बत्तीस, एक सौ सत्तासी, एक सौ छिहत्तर। लेकिन हाँ, डायरेक्टली हम चलते हैं रिसेंटली मैच पर कि भैया जो रिसेंटली मैचेस खेले गए उसमें कितना स्कोर बना है, तो आप देखोगे एक सौ तैंतीस, एक सौ सैंतीस, सत्तानवे, एक सौ तीन, एक सौ बानवे, एक सौ पच्चीस, एक सौ बावन, एक सौ तिरपन और एक सौ छियालीस, एक सौ पचास। तो मान के भी यही चल रहे हैं कि एक सौ साठ, एक सौ पैंसठ के करीब स्कोर हमें देखने को मिल सकता है। बात कर लेते हैं दोनों ही टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। मुंबई टीम से अगर मैं बात करूं तो रोहित शर्मा के साथ में ईशान किशन आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। हालांकि आज मुंबई की टीम में बड़े बदलाव भी आपको देखने को मिल सकते हैं। फिर तिलक वर्मा है, रमनदीप सिंह है, टी स्टब्स खेल सकते हैं। फिर टीम डेविड है, ऋतिक शौकीन। फिर हम देखेंगे यहाँ से Daniel Sams, Riley Meredith, Kumar Kartikeya, Jasprit Bumrah. तो कुछ इस प्रकार रह सकती है मुंबई की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। लास्ट मैच की गेंदबाजी की बात करूं तो आप देखोगे डेनियल सेम ने चार ओवर में सोलह रन देकर तीन विकेट निकाले थे मुंबई की टीम से। जसप्रीत बुमराह ने अच्छी गेंदबाजी की थी, तीन ओवर में ओनली बारह रन दिए थे, एक मेडन भी किया था और एक विकेट भी लिया था। रिली मेरित ने तीन ओवर में सत्ताईस रन देकर दो विकेट निकाले थे। फिर ऋतिक शौकीन को कोई विकेट मिला नहीं था, दो ओवर गेंदबाजी की थी। कुमार कार्तिकेय ने अच्छी गेंदबाजी की थी, तीन ओवर में बाईस रन देकर दो विकेट। वहीं पर रमनदीप सिंह को भी एक ओवर दिया गया था, उसमें भी इन्होंने एक विकेट अपने नाम किया था। बात कर लें सनराइजर्स हैदराबाद की टीम से। सनराइजर्स हैदराबाद की टीम से आप देखोगे केन विलियमसन के साथ में अभिषेक शर्मा आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। फिर राहुल त्रिपाठी है, एडम मार्करम है, निकोलस पूरन, शशांक सिंह, वाशिंगटन सुंदर। फिर हम देखेंगे यहाँ से Marco Jansen, Bhuvneshwar Kumar, T Natarajan और उमरान मलिक। हालांकि सनराइजर्स हैदराबाद की टीम की गेंदबाजी भी हमें अच्छी नजर आती है। अब उमरान मलिक की बात करेंगे जो कि अभी फिलहाल पेस के लिए जाने जा रहे हैं। चार ओवर में तैंतीस रन देकर तीन विकेट लिए थे लास्ट मुकाबले में। वॉशिंगटन सुंदर को कोई विकेट मिला नहीं था, चार ओवर में चालीस रन दिए थे। टी नटराजन ने चार ओवर में तैंतालीस रन देकर एक विकेट लिया था। मार्को जेंसन ने चार ओवर में तीस रन देकर एक विकेट और भुवनेश्वर ने चार ओवर में सत्ताईस रन देकर एक विकेट अपने नाम किया था। प्लेयर मैचअप्स की बात करें तो जस इंपॉर्टेंट बात आती है वो आती है जसप्रीत बुमराह को लेकर। आप देखोगे जब निकोलस पूरन इनके सामने होते तो नौ गेंदें इन्होंने की है, सात रन दिए, लेकिन दो बार निकोलस पूरन को ये आउट कर चुके हैं। फिर वॉशिंगटन सुंदर जब भी आते हैं रोहित शर्मा के सामने उन्नीस गेंदें की हैं, सत्रह रन दिए हैं, दो बार ये इनको भी आउट कर चुके हैं। फिर जसप्रीत बुमराह के सामने जब केन विलियमसन होते हैं चौबीस गेंदों पर चौबीस रन दिए हैं और एक बार आउट कर चुके हैं। जसप्रीत बुमराह के सामने जब अभिषेक शर्मा होते हैं दस गेंदों में ओनली आठ रन दिए और एक बार अभिषेक शर्मा को चलता भी इन्होंने किया है। फिर बात आती है एडम मार्करम को लेकर, बहुत अच्छे लाइन में नजर आ रहे हैं। जसप्रीत बुमराह ने इनके सामने अट्ठावन गेंदें किए, रन बहुत कम दिए, सत्ताईस रन दिए और दो बार एडम मार्करम को आउट भी कर चुके और ये प्लेयर बैटल हमें हाई चांस से आज देखने को मिल भी सकता है। चलिए फ्रेंड्स बात कर लेते हैं दो मेरी स्मॉल लीग की टीम के बारे में और छः ग्रैंड लीग टीम के बारे में।
तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम एक नज़र डाल देते हैं स्मॉल लीग टीम पर। स्मॉल लीग की जो टीम है मैं आपको बताने वाला हूँ फ़ैन टू प्ले के ऐप पर, बहुत अच्छा ऐप है फ़ैन टू प्ले। अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगी, जाकर जरूर से डाउनलोड कीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर बोनस ऑफर आपके लिए चलते रहते हैं, रियल एक्स्ट्रा कैश के ऑफर आपके लिए चलते रहते हैं। प्राइवेट कॉन्टेस्ट में इनकी एंट्री फीस बहुत कम है और जो लीडर बोर्ड चल रहा है उसमें अगर टॉप करते हो तो अच्छा प्राइस आप वहाँ पर भी जीत सकते हो। और इनके जो कॉन्टेस्ट जो बना रखे हैं वो भी इन्होंने बहुत अच्छा बना रखे हैं। अच्छा ध्यान रखना, पहले डिपॉजिट पर ही आपको दो सौ परसेंट तक का बोनस भी दे रहे हैं, वो आप hundred percent bonus usable league में यूज़ भी कर सकते हो, मतलब बिल्कुल फ्री में भी आप खेल सकते हो। और रोजाना बड़े गिव अवे तो चल ही रहे हैं, फ्री एंट्री आपको मिल ही रही है दस हज़ार रुपये बीस हज़ार रुपये की। तो जाकर जरूर डाउनलोड कीजिएगा, ट्राई जरूर कीजिएगा। लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी फ़ैन टू प्ले ऐप की। बात कर लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन की। तो विकेट कीपर सेक्शन में हम देखेंगे निकोलस पूरन और ईशान किशन है। फिलहाल मैंने ईशान किशन को लिया है। चार बल्लेबाज में लेकर चलूंगा, रोहित शर्मा, राहुल त्रिपाठी, अभिषेक शर्मा और मैंने यहाँ से लिया है वो लिया है तिलक वर्मा को। ऑप्शन की बात करें तो ओपनिंग करते हैं केन विलियमसन, आप चाहें तो केन विलियमसन को ले सकते हो। फिर टिम डेविड मिडिल ऑर्डर में आते हैं, शशांक सिंह भी मिडिल ऑर्डर में आते हैं, रमनदीप सिंह नंबर चार या नंबर पाँच पर इस मैच में खेल सकते हैं। मैंने फिलहाल तिलक वर्मा को लिया है, अभिषेक शर्मा को लिया है, राहुल त्रिपाठी को लिया है और मैंने लिया है रोहित शर्मा को। दो ऑलराउंडर में लेकर चलूंगा, डेनियल सेम और एड-, एडम मार्करम को। वॉशिंगटन सुंदर आपके लिए ग्रैंड लीग पिक बन सकते हैं, ऋतिक शौकीन को भी आप रिस्क ले सको तो ट्राई कर सकते हो। फिर चार गेंदबाज में लेकर चलूंगा, उसमें पहला नाम आता है रिली मेरित को मैंने लिया है, जसप्रीत बुमराह और रिली मेरित दोनों मुंबई की गेंदबाज मैंने लिए और यहाँ से मैंने दोनों सनराइजर्स हैदराबाद की गेंदबाज लिए, वो लिए टी नटराजन और उमरान मलिक। लेकिन ध्यान रखना, पहले अगर मुंबई टीम की गेंदबाजी होती है, सॉरी सनराइजर्स हैदराबाद टीम की गेंदबाजी होती है, तो आप मार्को जो मैंने ऊपर लिया रिली मेरित जो लिया है उनकी जगह आप भुवनेश्वर कुमार को भी अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। ये चेंजेस आप टॉस के अकॉर्डिंग कर सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो मेरे कैप्टन रहेंगे, ऑप्शन मैं बता देता हूँ, ऑप्शन बहुत सारे इस मैच में। अगर आप चाहें तो ईशान किशन, रोहित शर्मा को भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, आप चाहें तो डेनियल सेम, रोहित शर्मा को भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, जसप्रीत बुमराह, ईशान किशन भी एक अच्छा ऑप्शन है। फिलहाल मैंने उमरान मलिक को कैप्टन करके वाइस कैप्टन मैंने ईशान किशन को किया है, चेंज करूंगा तो मैं आपको टेलीग्राम पर बताऊंगा। आप फ़ैन टू प्ले ऐप की टीम देख लीजिए, डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कर लीजिए, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। रोहित शर्मा, ईशान किशन और तिलक वर्मा टॉप थ्री बल्लेबाज मैंने मुंबई के लिए, फिर डेनियल सेम मेन गेंदबाज है, रिली मेरित मेन गेंदबाज और जसप्रीत बुमराह, तीनों ही अच्छे गेंदबाज मेरी टीम में आ जाते हैं। फिर राहुल त्रिपाठी, एडम मार्करम बहुत अच्छे फॉर्म में नजर आ रहे हैं, एडम, राहुल त्रिपाठी, अभिषेक शर्मा बहुत अच्छे फॉर्म में नजर आ रहे हैं, एडम मार्करम भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और साथ ही साथ इन दोनों के जो दो सनराइजर्स हैदराबाद टीम के जो दो गेंदबाज है, विकेट टेकिंग गेंदबाज है, इनको मैं बिल्कुल मिस नहीं करूंगा आज के मैच में। उमरान मलिक और टी नटराजन को आप चाहे तो इन दोनों को भी कैप्टन वाइस कैप्टन आज के मैच में बना सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं आज की मेरी छः ग्रैंड लीग की टीमें।
तो फ्रेंड्स एक चीज़ यहाँ पर मैं आपको ग्रैंड लीग टीम देने से पहले नोट करवा देता हूँ, जब भी आप टेलीग्राम ज्वाइन करते हैं तो सबसे पहले तो जो लिंक मैं आपको देता हूँ वीडियो के नीचे उस, उसी लिंक से आपको हमें टेलीग्राम पर फॉलो करना है, क्योंकि काफ़ी फ्रॉड बंदे जिन्होंने पूरा टेलीग्राम मेरा कॉपी किया है। लेकिन नोट ये करना है, Money Guruji नाम से टेलीग्राम है, पैंतीस हज़ार यूज़र है, इसी चैनल को जाकर आपको फॉलो करना है। और जो एक लाख रुपये तक की फ्री गिव अवे रोजाना चल रहे हैं यहाँ पर, उसे भी आप ज्वाइन कीजिए, बिल्कुल फ्री में भी आप वहाँ पर खेल सकते हैं। चलिए एक नज़र डालते थे ग्रैंड लीग टीम पर। तो दोस्तों मेरी जो पहली रहेगी कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगी। रोहित शर्मा, ईशान किशन, तिलक वर्मा मेरी टीम में आ गए, अभिषेक शर्मा, केन विलियमसन और राहुल त्रिपाठी मेरी टीम में आ गए। वानखेड़े स्टेडियम में पिच बल्लेबाजी के अनुकूल है तो छः बल्लेबाज मैंने लिए हैं, इंक्लूडिंग विकेट कीपर। डेनियल सेम भी अच्छी बल्लेबाजी कर सकते हो, डेनियल सेम हालांकि मेन गेंदबाज है। फिर हम बात करें जसप्रीत बुमराह, टी नटराजन और उमरान मलिक को मैंने लिया है। कैप्टन वाइस कैप्टन आप चेंज कर सकते हो, आप ईशान किशन और रोहित शर्मा को भी कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, या टीम सेम रहने दीजिए। आप क्या चेंजेस कर सकते हो, मुंबई की पहले गेंदबाजी होती है तो जसप्रीत बुमराह को कैप्टन करके वाइस कैप्टन आप ईशान किशन को कर सकते हो, या पहले सनराइजर्स हैदराबाद टीम की गेंदबाजी होती है तो उमरान मलिक और टी नटराजन अच्छा ऑप्शन है कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए। सेकंड टीम की बात करें तो सेकंड टीम आप देख लीजिए, बल्लेबाज मेरे फिक्स रहेंगे ईशान किशन, रोहित शर्मा और तिलक वर्मा। और यहाँ से मैंने लिया है निकोलस पूरन, राहुल त्रिपाठी और एडम मकरम मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज है और तीनों अच्छी लय में नजर आ रहे हैं। फिर Daniel Sams, Jasprit Bumrah, Riley Meredith मेरी टीम में आ गए। यहाँ पर मैंने नटराजन और उमरान मलिक को लिया। ये टीम मुझे बहुत अच्छी लग रही है, ये टीम आप स्मॉल लीग में भी यूज़ कर सकते हो। अब फ्रेंड्स नंबर तीन की टीम की बात करें तो मेरी जो तीसरी ग्रैंड लीग की टीम है उसमें आप देखोगे भुवनेश्वर कुमार, मार्को जेंसन बहुत कम लोग लेकर चलेंगे डिफरेंशियल पी के, साथ ही साथ वॉशिंगटन सुंदर। अगर इन तीनों में से एक भी अच्छा पॉइंट देकर गया, एक भी अच्छा खेल गया तो आपको डायरेक्टली ग्रैंड लीग तक वो वोन करवा सकता है। ग्रैंड लीग नहीं तो मिनी ग्रैंड लीग तो ईजिली आप वोन कर ही सकते हो। फिर जसप्रीत बुमराह, डेनियल सेम मेरी टीम में आ गई, नटराजन और उमरान मलिक को मैंने लिया है, केन विलियमसन, अभिषेक शर्मा, रोहित शर्मा, ईशान किशन, एक परफेक्ट टीम नजर आती है। इस टीम से मुझे काफ़ी ज़्यादा आशा है। हालांकि फ्रेंड ध्यान रखना, ये जो मैंने फेवर की है टीम वो की है थोड़ी सी सनराइजर्स हैदराबाद को। अब जो टीम आती है वो थोड़ी सी फेवर करती हुई नजर आएगी, थोड़ी सी मतलब कह सकते हैं मैं बैलेंस टीम कह सकता हूँ। इसमें मैंने भुवनेश्वर कुमार को लिया है, टी नटराजन को लिया, उमरान मलिक, जसप्रीत बुमराह, रिली मेरिथ और के कार्तिकेया, डेनियल सेम, मतलब चार मैंने मुंबई के मेन गेंदबाज यहाँ पर लिए, तीन मैंने सनराइजर्स हैदराबाद के गेंदबाज लिए। फिर यहाँ से रोहित शर्मा, ईशान किशन और राहुल त्रिपाठी और अभिषेक शर्मा। अब फ्रेंड जो पीछे वो बल्लेबाजी अनुकूल जरूर है, लेकिन जो प्लेयर है वो इतनी ज़्यादा अच्छी फॉर्म में हमें नज़र नहीं आते। नेक्स्ट टीम की बात करें तो नेक्स्ट टीम आप देखोगे यहाँ पर मैंने क्या किया है, Abhishek Sharma, Kane Williamson, Rahul Tripathi, Nicholas Pooran और एडम मकरम। पहले सनराइजर्स हैदराबाद टीम की अगर बल्लेबाजी आ गई तो ये अच्छा अच्छे स्कोर में तब्दील कर सकते हैं। अगर ये अच्छा स्कोर बनाते हैं तो जाहिर सी बात है नटराजन और उमरान मलिक विकेट लेने में भी कामयाब होंगे। फिर यहाँ से मैंने जसप्रीत बुमराह, रिली मेरिट, डेनियल सेम को लिया जो कि डेथ ओवर में गेंदबाजी कर सकते हैं, और ईशान किशन विकेट कीपिंग वगैरह करते हैं तो पॉइंट वगैरह इनको मिल ही जाते हैं, बल्ले से अच्छा कंट्रीब्यूट भी ये कर रहे हैं।
फिर फ्रेंड्स हम नेक्स्ट टीम की बात करें उससे पहले याद दिला दूँ टेलीग्राम से जरूर जुड़िएगा, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। नेक्स्ट टीम आप देख लीजिए, Kane Williamson, Rahul Tripathi, Nicholas Pooran, Rohit Sharma, Ishan Kishan, Aiden Markram, Daniel Sams, Bhuvneshwar Kumar, Jasprit Bumrah, T Natarajan और उमरान मलिक। ये टीम भी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी नजर आती है। फ्रेंड्स बाकी जो भी मेरी फाइनल टीम होगी स्मॉल लीग्स की वो मैं आपको दूंगा टेलीग्राम पर। टेलीग्राम बहुत ज़्यादा जरूरी है, ज्वाइन कर लीजिएगा। Thank you very much.